दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता। शायद हम में से कोई भी नहीं चाहता कि हॉस्पिटल जाए, किसी डॉक्टर को दिखाए और दवाई खाए। नहीं, हम कोई नहीं चाहते, मगर अनफॉर्चुनेटली हम अपना प्रॉपर केयर नहीं ले पाते, हमें होम रेमेडीज पता नहीं रहता है, नेचुरल तरीके से ज़िंदगी जीने का कला हमें पता नहीं है, जिसके कारण से वी आर सफरिंग, यानी हम तकलीफ में हैं। तकलीफ से निकलने का एक ही रास्ता है कि हम प्रकृति को अपनाएं और प्राकृतिक चीज़ों के साथ, नेचुरल चीज़ों के साथ अपना तालमेल बिठाएं। तो दोस्तों, आज का जो खास टॉपिक है वो है आर्थराइटिस। आर्थराइटिस को हम घर में अपने इस हाथ के मुट्ठी में कैसे देखें, समझें और उससे निजात पाएं। दोस्तों, हमारे पांच उंगली हैं और ये पांच उंगलियों को अगर आपने ढंग से समझ लो तो शायद आपको कोई बीमारी ना हो। ये दो हाथ के अंदर आपके सारे बीमारियों की राज छुपी हुई है। मगर आज जो मैं आपसे डिस्कशन करने वाला हूं वो है ये जो खास करके चार उंगली हैं, इधर चार है और इधर चार है, इसमें आपका आर्थराइटिस को खत्म करने की क्षमता है। अगर नहीं हुई है तो कभी नहीं होगी, अगर हो चुकी है तो जल्द से जल्द आपको छोड़ के जाएगी, यानी आपका जॉइंट बच जाएगा। दोस्तों, सूजक थेरेपी में क्या होता है, हम लोग जो ट्रीटमेंट देते हैं लोगों को वो इस तरीके से देते हैं। ये रिप्रेजेंट करता है हमारे जो चारों उंगलियों को, मैं ये दो उंगलियों को अब मैंने छुपा लिया तो ये दो उंगली बच गया। ये दो उंगली आपका दो हाथ को रिप्रेजेंट करता है। ये आपका अभी लेफ्ट हैंड हो गया, ये आपका राइट हैंड हो गया। फिर अगर इसको हम छुपा लें तो ये दो लेग आ गया, दोनों हमारा पैर हो गया। तो ये आपका दोनों पैर को रिप्रेजेंट करता है, यानी मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर आपका पैर को रिप्रेजेंट करता है, लेग को रिप्रेजेंट करता है, और इंडेक्स फिंगर और लिटिल फिंगर ये आपका हैंड को यानी हाथ को रिप्रेजेंट करता है। उसी तरीके से लेफ्ट हैंड में भी ये दोनों उंगली जो अभी दिख रहा है, मिडिल एंड रिंग फिंगर, ये आपका रिप्रेजेंट करता है लेग को। और अगेन ये जो दो यहाँ पे रहा इंडेक्स एंड लिटिल फिंगर, ये आपका रिप्रेजेंट करता है आपका हैंड को। आप देखो हाथ जैसे आपका है, रिस्ट है, एल्बो है और आपका शोल्डर है। अब उंगलियों में भी देखिए उसी तरीके से है। यहाँ पे आपका जो लिटिल फिंगर है, यहाँ देखो ये बीच में जो ये वाला जो आपका जॉइंट है ये रिप्रेजेंट करता है आपका रिस्ट को, और ये वाला जॉइंट आपका एल्बो को, और दिस वन ये आपका शोल्डर को। उसी तरीके से इंडेक्स फिंगर में यहाँ देखिए राइट साइड को रिप्रेजेंट करता है, ये आपका अगेन राइट रिस्ट हो गया, ये आपका एल्बो हो गया और ये आपका हिप हो गया। राइट हैंड में देख लीजिए, यहाँ ये इस साइड पे रहा, ये आपका लेफ्ट साइड को रिप्रेजेंट किया, रिस्ट, एल्बो एंड शोल्डर। ये आपका again wrist, elbow and shoulder. अब हम पैर में उसी तरीके से चलते हैं। पैर देखो, राइट लेग, ये आपका आ गया एंकल, ये आपका आ गया नी, ये आपका आ गया हिप। इधर लेफ्ट में आ गया, लेफ्ट का एंकल, नी एंड आपका हिप। उसी तरीके से इसमें ये आपका एंकल आ गया, ये आपका नी आ गया राइट साइड का, और ये आपका हिप आ गया। लेफ्ट साइड में ये आपका आ गया एंकल, नी एंड हिप। यानी चार चार उंगलियों में मैंने आपको पॉइंट दिखा दिया। अब इनर साइड में भी अगर आप जाते हो उसी तरीके से आप पूरा जो आपका ले, जो एंकल से लेके आपका टो तक हिस्सा आप यहाँ पे पा लोगे, और ये वाला जो बीच का हिस्सा है इस जॉइंट से लेके इस जॉइंट तक, ये आपका काफ मसल्स आ गया, और मिड से लेके यहाँ एंड तक जो है ये आपका थाइज मसल्स आ गया। उसी तरीके से इस इसमें भी आपका ये आपका एंकल से लेके टो तक आ गया, यहाँ काफ मसल्स आ गया, यहाँ थाइज मसल्स आ गया। इधर उसी तरीके से हाथ को अगर देखें तो यहाँ शोल्डर से लेके एल्बो तक का एरिया ये आ गया, और एल्बो से लेके रिस्ट तक का एरिया इधर आ गया, और रिस्ट से लेके एंड तक आपका ये पूरा पाम आ गया। इधर भी उसी तरीके से है और इधर भी उसी तरीके से। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा इसको स्पीड देता हूँ। जो मेन बात आपको मैं कहना चाहता हूँ वो है कि ये चार चार उंगलियों को आपने समझ गए, थोड़ा ये भी समझ लीजिए। यहाँ आपका सर्वाइकल एरिया रहा, अगर गर्दन वगैरह में दर्द होता है तो ये वाला प्रेशर देनी है, मैं पहले भी बताया हूँ वीडियो में। और ये आपका कमर के लिए back pain वगैरह होने से यहाँ हम लोग बोलते हैं, ये पूरा स्पाइन को रिप्रेजेंट करता है, यहाँ से लेके यहाँ तक, इस हाथ में यहाँ से लेके यहाँ तक। कमर में दर्द होता है तो आप इधर दबाइए, सर्वाइकल में दर्द होता है तो आप इधर दबाइए। तो अब करना क्या है कि आर्थराइटिस के लिए सबसे बेस्ट तरीका ये हुआ कि अगर आपको आर्थराइटिस है या आपको कहीं दर्द जोड़ों में आ रहा है तो इसको इस तरीके से स्टिमुलेट करिए हर जॉइंट को, दिन में तीन बार चार बार इस तरीके से अपने हाथ में। किसी डॉक्टर के पास आपको जाना नहीं पड़ेगा, दवाई नहीं खाना पड़ेगा। थोड़ा बहुत अपना लाइफस्टाइल आप चेंज करिएगा, खान पीन बदल दीजिएगा दोस्तों, बड़े बड़े मुसीबत से बच जाइएगा। कम एज से भी शुरू कर लीजिए, क्योंकि आजकल 25-30 साल के बच्चों को भी आर्थराइटिस का प्रॉब्लम होने लगा है। जो बीमारी 50-60 साल के बाद होता था, आजकल 30 साल 35 साल में ही वो पूरा कंप्लीट एग्रावेट हो जाता है और हम बीमार हो जाते हैं, बुढ़े दिखने लगे हैं। जवान जवान बच्चे भी आजकल उनकी हालत बहुत खस्ता है, जॉइंट की हालत तो बहुत ही खस्ता है। हम लोग हर रोज़ 20-30 लोगों को देखते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं और उसमें यंग मास ज़्यादा आते हैं, ओल्ड एज के लोग कम आते हैं, यंग मास ज़्यादा आते हैं, खास करके आईटी, बीपीओ, सिटिंग जॉब में जो लोग हैं, कुछ काम दाम नहीं है, दिन भर ऑफिस में बैठे रहे कंप्यूटर के सामने, लैपटॉप के सामने, उन्हीं को ज़्यादा जॉइंट की प्रॉब्लम हो रही है। जो खाना खाते हैं वो पचती नहीं है, बाहर का सूरज का किरण देखते नहीं है, डी थ्री मिलता नहीं है, कैल्शियम शरीर में प्रॉपर बनता नहीं है, जिसके कारण हम लोग सफ़र कर रहे हैं। किसी का भी यंग बच्चों का उठा के देख लो, बी ट्वेल्व की कमी है, डी थ्री की कमी है। तो अल्टीमेटली अगर शरीर में हमारा जान नहीं रहेगा, हड्डी कमज़ोर रहेगा, तो स्ट्रक्चर ही ठीक नहीं रहेगा, तो हम आ, कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाएंगे और यंग एज में बुढ़ापे का सारा साइन एंड सिम्टम्स हमें दिखेगा। दोस्तों, बचना जरूरी है। अगर आज 30 साल में आप फ्लैट खरीदने का प्लानिंग कर रहे हो, आप मकान बनाने का प्लानिंग कर रहे हो, तो दोस्तों आज मैं बता रहा हूं कि आप ये भी प्लानिंग कर लीजिए कि आप 30 साल के उम्र से 60 साल तक कैसे जाओगे, आपका बुढ़ापा कैसे अच्छा बीतेगा और आप यंग हालत में बूढ़े ना बन जाओ ईएमआई चुका चुका के। आपको भविष्य को संभालना है, संभालना है तो आपको स्ट्रक्चर को ठीक करना पड़ेगा और उसमें आर्थराइटिस एक बहुत बड़ा भयंकर चीज है। तो दोस्तों क्या करनी है, सारे जोड़ों को इस तरीके से आपको स्टिमुलेट करनी है। अगर आपको ऑलरेडी आर्थराइटिस स्टार्ट हो चुकी है, नी में पेन हो रही है, तो पकड़िए इसको, इस पॉइंट को पूरा ऐसे स्टिमुलेट करिए, इसको ऐसे करिए, दिन में 4 बार 5 बार करिए, क्या हो जाता है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। अगर आपको हिप में पेन हो रहा है तो आप इस पॉइंट को दबाइए दोनों। अगर आपको शोल्डर में पेन है तो ये पॉइंट दबाइए, ये पॉइंट दबाइए। ओवरऑल अगर देखा जाए तो सारा पॉइंट आप एक इसको ऐसे दबाते जाइए। दिन में एक आदत बना लीजिए, 2-2 मिनट के 4 बार, ये देखिए, ये देखिए, इस तरीके से करते जाइए। थोड़ा इसको इस तरीके से भी दे सकते हो। अगर नी वगैरह में किसी को प्रॉब्लम है तो वो यहाँ दे इसको अच्छे से। और अगर नी के पीछे साइड में पेन हो रहा है तो आप यहाँ दबाइए। मैं दोनों नी का दिखा देता हूँ। अगर इधर, इधर भी आप इस तरीके से यहाँ बीच में दीजिए। अगर किसी को एंकल में पेन है तो आप यहाँ भी दें और यहाँ दें, फिर यहाँ दें, फिर यहाँ दें। अगर आपको hip joint में है तो यहाँ, यहाँ और यहाँ और यहाँ।
फर्ज करो आपको एल्बो पेन है, राइट एल्बो, तो आप यहाँ दीजिए, फिर आप यहाँ दीजिए। लेफ्ट में है तो यहाँ दबाइए, फिर आप यहाँ दबाइए। तो ओवरऑल मतलब ये चारों उंगलियों का मैंने बताया, और सर्वाइकल के लिए यहाँ और कमर के लिए यहाँ, इस तरीके से। तो ओवरऑल देखें तो ये ऐसे ऐसे देते जाइए, ये देखिए। फिर इसको थोड़ा टाइट करके पकड़ लीजिए, छोड़ लीजिए, टाइट करके पकड़ लें, छोड़ लें, पांच बार ऐसे कम से कम कर लें। दिन में अगर आप ऑफिस में बैठे हो, घर में बैठे हो, चार बार पांच बार करते रहोगे तो सारे जोड़ को आपका खून का सप्लाई मिल गया, ऑक्सीजन का सप्लाई मिल गया, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी मोबिलिटी बनी रही। और उसके साथ साथ थोड़ा सा खान पीन में बदलाव लेकर आ जाइए। ठंडा चीज़ अवॉइड करें, खट्टा चीज़ अवॉइड करें, आम ना खाएं, केला ना खाएं। अगर बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत है दही वगैरह भी थोड़ा अवॉइड करिए, कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, आलू, बैंगन, अरबी, ये सब चीज़ों को अवॉइड कर लीजिए। मैदा, बेसन का तला हुआ चीज़, छना हुआ चीज़, जंक फूड, इसको थोड़ा बंद कर लीजिए, अंडे बंद कर लीजिए। आप देखोगे आपको बहुत तंदुरुस्ती मिलेगी। और थोड़ा प्राणायाम जो मैंने बताया था, ये वाली सांस लेके हाथ की मुट्ठी बंद करके शोल्डर ऊपर उठा के इसको छोड़ना है सांस। इसको दिन में सौ बार आप करिए, बीस बीस तीस तीस, जब भी आपको मौका मिलता है। एक ओवरऑल आप कुछ ना कुछ चलाते रहो अपने शरीर को, शरीर चलता रहेगा तो ये लंबा टाइम आपके साथ रहेगा। शरीर को चलाना बंद करोगे, जॉइंट को चलाना बंद करोगे, ऑर्गन्स ग्लैंड्स को डाल के रखोगे और दिमाग को अननेसेसरली स्ट्रेस में भरोगे तो बीमार होना तय है। पानी दिन में कम से कम चार पांच लीटर आप पियो, साफ सुथरा पानी जहां मिलती है पानी पियो, बैठ के राइट हैंड में लेके पानी आप पियो, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीनी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने आप को कोशिश करो, हर आपके दोनों हाथ में ही आपकी शरीर है। आपने कई बार एक किताब पढ़े होंगे, आपके हाथ में आपका सेहत। तो ये जॉइंट को मूवेबिलिटी और फ्लेक्सिबिलिटी के लिए मैंने आपको बताया, इसको इस तरीके से भी आप कर सकते हो। और उंगली हो थोड़ा सा सारा पॉइंट देने के बाद, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का ऐसे। और इस तरीके से भी आप कर सकते हो, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज उंगलियों को इस तरीके से कर सकते हो।
तो दोस्तों और थोड़ा रब करके, मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि अपनी एनर्जी अपने लिए, इसको इस तरीके से करके आप अगर चेहरे में थोड़ा मल लो, आंखों में थोड़ा हीट करके यहाँ से गर्माहट क्रिएट करके आंखों में दो, कान में दो, नेक में दो, तो इससे आपकी ग्लो भी रहेगी, एनर्जेटिक भी रहोगे। ऑफिस में थक जाते हो कंप्यूटर वगैरह देख के, क्योंकि आजकल तो डिजिटल दुनिया है, तो आप ये सब चीज़ें करते रहो, करते रहोगे तो लंबा खींचोगे, प्रोफेशनली भी आगे जाओगे, पर्सनल लाइफ भी अच्छा रहेगा, हेल्दी भी रहोगे, दवाई नहीं खाना पड़ेगा। एक दवाई अगर पेन किलर खाते हो, एंटीबायोटिक खाते हो, पेट की हालत तो सत्यानाश हो जाती है, किडनी की हालत तो क्या हो रही है वो तो छोड़िए, लीवर क्या हालत में पहुंचता है उसको तो छोड़ो। तो सारा अगर देखोगे तो नुकसान ही नुकसान है। एक बीमारी के लिए एक दवाई खाओ और दस बीमारी को कंधे में डाल के बुढ़ापे तक चलते रहो। दोस्तों ये था मेरा आज आपके लिए आर्थराइटिस को लेके बहुत एक सरल तरीका जो आप घर में कर सकते हो। हमारे पास आने की जरूरत नहीं है, आप कोशिश करो अपने घर में रह के कैसे सेहतमंद हो पाओगे। कोई नहीं चाहता डॉक्टर के पास, हॉस्पिटल, क्लिनिक, ये सब का चक्कर लगा। अगर आप ये चक्कर से बचना चाहते हो तो आप अपने, अपने आप में ऐसा प्रयोग करो, अपने घर में लोगों को कहो ये सीखें, एक दूसरे को हेल्प करो और घर के अंदर ही ऐसी माहौल बनाओ कि एक दूसरे का हेल्थ का केयर ले सकें। बच्चे माँ बाप की केयर लें, माँ बाप बच्चों का केयर लें, हस्बैंड वाइफ का ले, वाइफ हस्बैंड का केयर ले। तो घर का माहौल ही बदल दो कि दवाई हमको सबको बाहर फेंकना है और घर में ही अपने शरीर को अलग-अलग जॉइंट को, अलग-अलग पॉइंट को स्टिमुलेट करके हमको सेहतमंद रहना है, ऐसा एक शपथ ले लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो का लाभ आप जरूर उठाएं, शेयर करें, दिन भर में इसका इस्तेमाल करो, तभी मुझे अच्छा लगेगा कि मेरी जो मेहनत है वो कामयाब हो रही है, आप लोग को लाभ हो रही है, आप लोग को हेल्थ अच्छा मिल रहा है और हमारा देश और दुनिया से बीमारी दूर हो रही है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं रहता हूं। जय हिंद, जय भारत।